Hello dosto, आज मैं bridge rectifier बनाऊंगा। तो bridge rectifier को कैसे बनाते हैं ये आप आज आप मैं आप सभी को सिखाऊंगा। तो सबसे पहले आपको ऐसे चार diode लेना चाहिए। diode का नंबर है, diode का नंबर है one N five three double nine. ये नंबर होगा तो चलेगा, थोड़ा ऊपर या नीचे का नंबर होगा जब भी ये चलेगा। ठीक है, ये इसका नंबर आपका ऊपर स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। तो सबसे पहले इसका आपको हम इसका फंडा समझाते हैं। ये देखिए इसका ब्लैक साइड, ये है इसका एनोड, और ये रहा सिल्वर पट्टी है, ये है इसका कैथोड। एनोड का मतलब प्लस है और कैथोड का मतलब माइनस है। ये सिल्वर एक पट्टी है, ये है इसका माइनस और ये ब्लैक है इसका ये प्लस। तो सबसे पहले आप दो diode ऐसे ले लीजिए, इसको प्लस प्लस मतलब माइनस माइनस आपस में ऐसे जोड़ दीजिए। ठीक है, मैं इसे मोड़ देता हूँ और इसको रख दीजिए साइड में। और ये दूसरा वाला और दो बचा हुआ diode ऐसे ले लीजिए, इसका ब्लैक जो एनोड साइड है मतलब प्लस प्लस ऐसे दोनों को जोड़ दीजिए। ठीक है, मैं इसको भी जोड़ रहा हूँ, ये रहा, हो चुका है। अभी इसका ये बचा हुआ सिरा है, आप ऐसे इसको लगा सकते हो या ऐसे उल्टा करके भी लगा सकते हो, जब भी कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं इसको भी ऐसे ही इसको मोड़ता हूँ। ठीक है, ऐसे मोड़ने के बाद मैं आपको अभी समझाता हूँ। ये आपका bridge rectifier बन के तैयार हो चुका है। आपको समझाता हूँ, ये है इसका प्लस एनोड साइड, इसका ये माइनस कैथोड साइड, और ये प्लस माइनस, और यहाँ पे प्लस माइनस। यहाँ पे इसका आपका सप्लाई जाएगा ट्रांसफार्मर से। मैं आपको ट्रांसफार्मर से समझा रहा हूँ। कहाँ गया ट्रांसफार्मर, एक मिनट, ट्रांसफार्मर, हाँ ये रहा, ये रहा ट्रांसफार्मर। यहाँ से इसका जो लाल वाला सिर है, यहाँ पे आपका 220 वोल्ट सप्लाई जाएगा ऐसे बोर्ड पे। और ये इसका जो इनपुट है, यहाँ पे आपका ये एसी 12 वोल्ट आएगा। ये दोनों वायर आपका यहाँ पे लगेगा, यहाँ पे जहाँ पर प्लस और माइनस है, यहाँ पर भी प्लस और माइनस है। ठीक है, मैं इसको यहाँ पे इसे आपको समझा रहा हूँ, यहाँ पे ये और ये यहाँ पर इसका लग जाएगा। ठीक है, ये दूसरा वाला वीडियो में मैं आपको ट्रांसफार्मर से कैसे 12 वोल्ट का बैटरी चार्ज करते हैं ये वीडियो आपको बना के दिखाऊंगा। और एक चीज़ ज़रूरत है, वो है आपका कैपेसिटर।
वो है कैपेसिटर। कैपेसिटर का ये देखिए माइनस वाला पॉइंट, देखिए माइनस वाला पॉइंट और इस साइड का इसका प्लस है। तो आपका माइनस वाला पॉइंट आपका ये एनोड पे लगेगा diode का, कोई कोई वीडियो में कैथोड पे बता रहा है, लेकिन मैं बता रहा हूँ ये एनोड पे लगेगा। यही जो कैथोड पे अगर आप ये वाला पॉइंट माइनस वाला पॉइंट को अगर आप यहाँ पे diode के प्लस वाले पॉइंट पे अगर नहीं लगाओगे तो आपका कैपेसिटर फट जाएगा, फट सकता है, फट, ठीक है। तो मैं इसका जो माइनस वाला पॉइंट है ये यहाँ आपका ये ये आपका diode का प्लस वाला साइड पे लगेगा और ये माइनस वाला साइड पे आपका इसका प्लस वाला पॉइंट लगेगा, ठीक है। तो इसका मैं इसको अभी अब आपको लगा के दिखाता हूँ। ये देखिए हमने लगा दिया। ये देखिए इसका ये प्लस वाला साइड पर हमने ये कैपेसिटर का कैथोड वाला मतलब माइनस वाला पर साइड पे लगा दिया और यहाँ पर जो इसका ये माइनस वाला साइड पे मैंने ये क्या diode का प्लस वाला साइड पे लगा दिया। यहाँ पर आपका बारह वोल्ट बारह वोल्ट का यहाँ पे माइनस आएगा, यहाँ पे प्लस सप्लाई निकलेगा आउटपुट, और इनपुट के लिए यहाँ पर और यहाँ पर ये आपका ट्रांसफार्मर का सप्लाई लगेगा, ठीक है। ये है diode, ये है bridge rectifier.
आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाना, प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाना।